हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
तो आज मैं आपको vegetable spring roll बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी बताऊंगा। इस तरीके से आप spring roll बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और आप इनको दो से तीन दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी स्टफिंग बना के तैयार करेंगे। यहाँ मैंने पत्ता गोभी ली है, गाजर, प्याज, तीनों प्रकार की शिमला मिर्च ली है, रेड येलो ग्रीन capsicum. अगर आपके पास रेड येलो शिमला मिर्च नहीं है तो आप ग्रीन शिमला मिर्च से भी काम चला सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले इनकी कटिंग करेंगे। कटिंग मेन होती है, कटिंग जो आपने करनी है सारी सब्जियों की वो जूलियन कटिंग करनी है। देखिए पत्ता गोभी के अंदर से हार्ड पार्ट होता है उसको निकाल दीजिए और थोड़ा सा प्रेस करके रखेंगे ना इस तरह से, तो आप पत्ता गोभी को जूलियन आसानी से काट सकते हैं। और सब्जियों की कटिंग करने से पहले नाइफ आपने तेज कर लेना है, चाकू में थोड़ी सी धार लगा लेनी है। देखिए इस तरह से आपने पत्ता गोभी काट लेनी है। इसका गाजर, गाजर को आप पहले स्लाइस कटिंग कीजिए इस तरह से, और स्लाइस कटिंग के बाद आपने गाजर को देखिए इस तरह से हल्का सा प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद इसको इस तरह से आप इनको भी जूलियन काट सकते हैं। और इसी कटिंग का यूज़ आप नूडल बनाने के लिए भी कर सकते हैं। तो देखिए गाजर भी मैंने यहाँ पे काट दी है। इसके बाद प्याज, प्याज को वन बाई टू कीजिए। वन बाई टू करने के बाद प्याज को भी आपने इसी तरह से स्लाइस काटना है, बट प्याज को आपने ना अलग रखना है। पत्ता गोभी और गाजर के साथ प्याज को मिक्स नहीं करना है, क्योंकि प्याज और शिमला मिर्ची होती है ना, इसको पहले अलग पकाना पड़ता है थोड़ा सा, क्योंकि इनके अंदर मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है। तो ये देखिए तीनों प्रकार की शिमला मिर्ची को भी मैंने यहाँ पे जूलियन कटिंग में काट लिया है और ये हमारी सारी सब्जियों की कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद हम इसकी स्टफिंग बनाना शुरू करते हैं। देखिए गोभी को मैंने अलग रखा है, गाजर को, और प्याज शिमला मिर्ची को अलग रखा है। यहाँ मैंने एक चाइनीज़ बोक ली है और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जैसे आपका थोड़ा गर्म हो जाए, एक छोटा चम्मच आपने इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है, आधा छोटा चम्मच आपने इसमें बारीक कटा हुआ अदरक ऐड करना है। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में अदरक और लहसुन को थोड़ा सा आपने यहाँ पे पका लेना है। ये देखिए थोड़ा सा पकाने के बाद आपने इसमें प्याज और शिमला मिर्ची ऐड कर देनी है और अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है। हाई फ्लेम में लगभग एक मिनट तक प्याज और शिमला मिर्ची को आपने पका लेना है, क्योंकि इनके अंदर ना मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप इनको अच्छे से पकाएंगे नहीं तो क्या होगा, जब आप स्टफिंग करेंगे या मॉइस्चर छोड़ेंगे और आपके स्प्रिंग रोल ना फट जाएंगे। देखिए थोड़ी देर पकाने के बाद आपने इसमें chilli paste ऐड करना है। तो आप chilli paste की जगह सीजवाइन सॉस का यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है उससे भी। और ये देखिए chilli paste को भी अच्छी तरह से यहाँ पे मैंने पका लिया साथ में। और इसके बाद आपने इसमें पत्ता गोभी और गाजर ऐड कर देनी है। अब आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है फिर से, और हाई फ्लेम में गाजर और पत्ता गोभी को थोड़ी देर के लिए आपने पका लेना है ताकि ये भी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। वैसे सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं चाहिए रोल के अंदर, बट फिर भी इनके अंदर जो मॉइस्चर है ना उसको निकालना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये देखिए हमारी जो पत्ता गोभी और गाजर है वो भी यहाँ पे थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी हैं। फिर आपने इसमें सीजनिंग ऐड करनी है। नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें aromate powder ऐड करेंगे और एक छोटा चम्मच इसमें vinegar ऐड करेंगे।
एक छोटा चम्मच मैंने इसमें डार्क soya sauce ऐड की है और साथ में एक छोटा चम्मच tomato sauce भी डाल दिए मैंने यहाँ पे। tomato sauce वैसे डालते नहीं है, बट हम इनको ना बिना किसी सॉस के भी खा सकते हैं। इसमें अगर tomato sauce डाल देते हैं, नमक और सॉस डालने के बाद आपने सब्जियों को ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ 30 सेकंड के लिए इनको मिक्स कीजिए और गैस की फ्लेम आपने बंद कर देनी है। तो ये हमारी स्टफिंग बन के देखिए तैयार हो चुकी है। अब इसको आपने ना ठंडा होने देना है, जब तक ये ठंडी हो रही है तब तक हम इसकी शीट बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ मैंने एक बाउल corn flour लिया है और एक बाउल में देखिए मैदा लिया है। इक्वल क्वान्टिटी लेनी है आपने, इनको दोनों को एक बड़े बाउल के अंदर डाल देना है आपने। और ये देखिए corn flour मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसके साथ में मैदा भी डाल देते हैं यहाँ पे। और इनको अच्छे से पहले मिक्स कर लेना आपने। तो कभी भी आप स्प्रिंग रोल की शीट बनाते ना तो बराबर क्वांटिटी में आपने corn flour और मैदा का यूज़ करना होता है यहाँ पे। तो देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें दूध डालेंगे। दूध के साथ मिक्स करके जो हम स्प्रिंग रोल की शीट बनाते हैं ना उससे अच्छी बाइंडिंग आती है। तो एक बाउल मैंने देखिए इसमें दूध भी ऐड कर दिया है। आप दूध की जगह अंडे का यूज़ भी कर सकते हैं यहाँ पे, अगर आप इसमें दूध नहीं डालना चाहते हैं तो ये देखिए थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे। तो कभी भी आप शीट बनाएंगे ना, पानी आपने बैटर बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा डालना है, यहाँ पे ज़्यादा पानी डालना है। वो भी मैं बताता हूँ क्यों नहीं डालना ज़्यादा पानी। ये देखिए आधा बाउल मैंने यहाँ पे और पानी का ऐड कर दिया है। तो एक बाउल मैंने दूध का डाला था, आधा बाउल इसमें पानी ऐड किया है। अच्छे इसको मिक्स कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए ऐसा करने से एक तो लम्स नहीं बनते हैं, दूसरा अभी हमने इस बैटर को कम से कम तीन से चार मिनट तक देखिए इसी तरह से पटकना है। इससे क्या होगा, ये दोनों corn flour और मैदा अच्छी तरह से मिक्स होंगे या अच्छे से मिक्स होंगे। जब शीट बनाएंगे हमारी शीट फटेगी भी नहीं और उनमें अच्छी एक बाइंडिंग भी आएगी। तो ये देखिए ये हमारा बैटर तैयार हो चुका है, बट इतने थिक बैटर से शीट नहीं बनती है। इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है। तभी मैंने आपको बताया था पहले कि आपने पानी ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि बैटर पतला हो गया, आप इसको अच्छे से फेंट नहीं पाओगे यहाँ पे। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया था। और ये देखिए बैटर की थिकनेस बताता हूँ आपको कितनी थिकनेस होनी चाहिए। ज़्यादा थिक बैटर बनाएंगे बहुत मोटी शीट बन जाती है, तो आपने इस तरह से एक पतला सा बैटर बना के तैयार करना है, पतला सा घोल बना के तैयार करना है। तो चलिए अब इसकी शीट बनाते हैं। यहाँ मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है और नॉन स्टिक पैन को आपने हल्का सा गर्म करना है और उसके अंदर आपने देखिए इस तरह से बैटर डाल देना है। बैटर को आपने जल्दी से पैन के चारों तरफ घुमा देना है। जो एक्स्ट्रा बैटर बचेगा उसको उसी बाउल के अंदर डाल देना है जिसमें हमने बैटर बना के रखा है। और मीडियम टू हाई फ्लेम में आपने इन शीट को पका लेना है। अपने आप ही पैन शीट को छोड़ देगा। और अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं शीट बनाई कैसे जाती है तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, आप देख सकते हैं। उसमें मैंने बिना अंडे की शीट बनाने का तरीका बताया है और विद एग शीट बनाने का तरीका बताया है। और जैसे शीट पैन को छोड़ दे तो शीट पक जाती है। उसके बाद आपने इसको एक टेबल पे निकाल देना है और जिस टेबल पे आप इनको रखेंगे पहले नीचे corn flour की हल्की सी डस्टिंग करनी है और शीट के ऊपर भी हल्का हल्का सा आपने corn flour डाल देना है ताकि ऊपर से जब हम दूसरी शीट रखें इसके ऊपर तो शीट आपस में चिपके ना। तो ये देखिए इसी तरह से मैंने सारी की सारी शीट बना के रख ली है। साइड से हल्का सा काट देते हैं ताकि हमारी जो शीट है ना एकदम गोल दिखे यहाँ पे।
क्योंकि जो पैन को हम जब बैटर पलटी करते हैं ना, उसमें हल्का सा इसका जो हिस्सा होता है ना, वो साइड से रह जाता है। और इसके बाद अपने शीट्स को ना ऊपर से कवर कर देना है ताकि ये सूखे ना। और ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है वो भी यहाँ पे ठंडा हो चुका है। इसमें जो एक्स्ट्रा पानी था, मॉइस्चर था, वो बाउल के अंदर निकल चुका है। इसको एक प्लेट में रख लेते हैं और इसके बाद स्टफिंग करेंगे। देखिए एक शीट रखनी है आपने टेबल के ऊपर और इसमें थोड़ी थोड़ी करके आपने स्टफिंग करनी है। आपने इसमें उतनी ही स्टफिंग करनी है जो अच्छे से फोल्ड हो जाए। ये देखिए स्टफिंग करने के बाद आपने इसमें बैटर लगाना है साइडों में। ये वही बैटर है जिसमें हमने स्प्रिंग रोल की शीट बना के तैयार की है। और ये देखिए साइडों को आपने फोल्ड कर देना है और इन किनारों में भी हल्का हल्का सा बैटर लगा दीजिए। ये बैटर हम तो लगाते हैं, इससे ना शीट्स आगे से अच्छे से चिपक जाती हैं और जब हम इनको फ्राई करते हैं वो खुलती नहीं है। और अच्छे से टाइट करके आपने इनको फोल्ड करना है, सॉफ्ट करके नहीं फोल्ड करना है। सॉफ्ट करके फोल्ड करेंगे तो आपके स्प्रिंग रोल ना फूलना शुरू हो जाएंगे जब आप इनको फ्राई करेंगे और अच्छे क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आपने सारे के सारे स्प्रिंग रोल बना लेने हैं और अच्छे से इनको बंद कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने देखिए जितनी शीट बनाई थी उनके स्प्रिंग रोल बना के तैयार कर दिए हैं और अच्छी तरह से मैंने इनकी फोल्डिंग भी की है। तो ये तभी अच्छे बन पाएंगे जब आपकी शीट अच्छी बनी होगी। और अगर आप शीट के झंझट में नहीं पड़ना चाहते हैं तो आपको मार्केट में ईजिली आजकल शीट्स भी मिल जाती हैं, तो स्टफिंग का यूज़ कर सकते हैं जो स्टफिंग मैंने आपको दिखाई है। और जब आप इनको फ्राई करेंगे, ऑयल का टेम्परेचर आपने मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम में आपने इनको फ्राई करना है। ज़्यादा तेज़ गैस में फ्राई करेंगे एकदम से कलर आ जाएगा और ये अंदर से ना कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए आराम से इनको हाफ फ्राई कर लीजिए पहले, और हाफ फ्राई करके आप इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं। हाफ फ्राई करके आपने इनको ना ठंडा कर लेना है। फ्रिज में दो से तीन दिन तक आप इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो ये देखिए इसके बाद इनको फुल फ्राई करते हैं। जब आप इनको फुल फ्राई करें तब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में तब तक फ्राई करना है जब तक इनके बाहर से अच्छा कलर ना आ जाए, तभी अच्छे क्रिस्पी बनेंगे खाने में। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया इनके बाहर से कलर आ चुका है। और इसके बाद आप इनको गर्मा गर्म सर्व कर दीजिए। गर्मा गर्म ही स्प्रिंग रोल खाने का मज़ा आता है। और इसका इनको कटिंग कीजिए, tomato sauce या हॉट garlic सॉस के साथ आप इनको सर्व कीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.